लंड बॉक्स से अब उस लजीज डिश को बाहर निकालने का वक्त आ गिया है जिसका जायका लेने के लिए पार्टी में मौजूद हर शक्त बेताब नजर आता है अक्टर कार्टे कार्यन भी फिल्म इंडस्ट्री में मोस्ट एलिजिबल बैचलर बन चुके हैं कार्टे कार्यन ने इंस्ट्रग्राम पर एक तस्वीर शेर की और फैंस ने उनके लिए दीवानगी को नाशनल से इंटरनाशनल बना दिया उनके फैंस का बस चले तो वो हर गली हर मोहले में कार्टे कार्यन को लेकर अपनी दीवानगी के पूस्टर लगवा दे किसी ने लिखा नाशनल क्रश से भी ज्यादा, इंगर नाशनल से भी ज्यादा वा लगता, किसी ने लिखा, अरे अब तो मारी जालोगी क्या, कातिक की एक सस्वीर पर जांच लखने वाली लड़कियों की लाइन लगते, वैसे उन्हें पसंद करने वालों में फैंस भी नही वो समसा ध्यान कीचने का दम रखते हैं, अभी तो अनन्या पांटे और सारा अलिखान के बाद अब फिल्म मलाल से इंडस्ट्री में डेव्यू करने वाली शर्मिन सेगल भी उनके साथ कौफी डेट पर जाने की समन्दा जाहिर करने से खुद को नहीं, बिछने हफते फिल चकांटे मेरे साथ देऴ्य पर चलोगे कार्टिक? ही, नहीं, शर्मिन ने कार्टिक के साथ देपर जाने की वज़े भी बताय, और कहा, मैं कार्दिक के साथ देट पर जाना चाहती हूँ ताकि उनके साथ वक्त बिता सको, बात करते हूँ और उन्हें अच्छी तरह जाना हूँ शर्मिन इंडस्ट्री में डेब्यू करने वाली पहली आक्टिर नहीं है जिन्होंने कार्दिक को अपना क्रश बताया हूँ उनसे पहले करण जोहर के टीवी शो कौफी बित करण में पहुची सारा आली खान और अनन्या पान्दिक के साथ देट बुक कर चुकी है अलगि कार्दिक आरियन भी अपने जाने वालों की खौहिश पूरी करने में यकिन रखते हैं और कुछ दिन पहले वो हिमाचल में फिल्म लव आजकल टू की शूटिंग के बहाने तारा आली खान की डेट पर जाने की खौहिश तो पूरी कर चुके हैं इस दोरान दोनों ने एक दूसरे से नस्दी के अधारी करने का भी कोई मौका नहीं गवाया से पहले कार्टिक अनन्या पांदी की भी डेट पर जाने की खौहिश पूरी कर चुके हैं तोनों को कई मौकों पर साथ स्पोट किया गया था अनन्या को एक बार फिर फिर पती पती और होकी शूटिक के दौरान कार्टिक के साथ कॉफी डेट पर जाने का मौका मिल सकते में देखना दिलचस्ट होगा कि कार्टिक के साथ डेट पर जाने की शर्मिकी दिल की खौहिश कब पूरी होती है और काट देगे स्पट या रियाक्शन देगे